हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल Ultimate explorer पे। आज हम बात करने वाले हैं top five most dangerous dog breeds के बारे में, मतलब कि दुनिया की सबसे ख़तरनाक कुत्तों के प्रजातियों के बारे में। तो शुरू करते हैं dog number five German shepherd से। दोस्तों, जर्मन शेफर्ड का नाम दुनिया की सबसे ख़तरनाक कुत्तों के लिस्ट में आता है, क्योंकि यह अपने मालिक के प्रति सबसे वफादार होते हैं और अगर इन्हें ऐसा लगे कि इनके मालिक को किसी से ख़तरा है तो ये ज़रा सी भी हरकत करने में देर नहीं लगाते। और इनकी बाइट फोर्स 238 पीएसआई होती है, जो कि एक आदमी को पकड़ के नीचे गिराने के लिए काफ़ी है।
Dog number four, Doberman. दोस्तों, डोबरमैन डॉग ब्रीड का नाम दुनिया की सबसे ख़तरनाक डॉग ब्रीड्स में ही नहीं बल्कि दुनिया की सबसे तेज़ दौड़ने वाली डॉग ब्रीड्स में भी शामिल किया जाता है, क्योंकि ये dog breed 32 miles per hour की स्पीड से दौड़ सकती है। दोस्तों, डोबरमैन का बाइट फोर्स होता है 228 पीएसआई, जो कि बाकी डॉग्स के मुकाबले थोड़ा कम है, लेकिन अगर ये अपनी पूरी जान लगाकर किसी आदमी को काट दें तो ये उनकी मसल्स टीयर करके उनकी बोन्स को भी क्रैक कर सकते हैं। डॉग नंबर थ्री, रॉटवीलर। दोस्तों, रॉटवीलर डॉग ब्रीड के दांत और जबड़े बाकी डॉग ब्रीड में सबसे ज़्यादा ताकतवर होते हैं और इनका बाइट फोर्स 328 पीएसआई होता है और ये अपने सामने वाले के ऊपर 180 किलो के दबाव से अटैक कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ख़तरनाक होता है। Dog number two, Dogo Argentino. दोस्तों, डोगो अर्जेंटीनो को तो बनाया ही हंटिंग के लिए था। दोस्तों, डोगो अर्जेंटीनो इतने ख़तरनाक होते हैं कि ये अकेले ही एक जंगली सुअर का शिकार कर सकते हैं। दोस्तों, डोगो अर्जेंटीनो का बाइट फोर्स है 500 पीएसआई, जो कि चीते के बाइट फोर्स से भी ज़्यादा है। दोस्तों, डोगो अर्जेंटीनो ने तो एक बार अपने ओनर को प्रोटेक्ट करने के लिए एक एडल्ट प्यूमा को भी ज़ख्मी कर दिया था, जिसकी वजह से उस प्यूमा को वहाँ से मैदान छोड़कर भागना पड़ गया था। Dog number one, pitbull. दोस्तों, आप में से बहुत ही कम लोग होंगे जो पिटबुल के बारे में नहीं जानते होंगे। इस डॉग ब्रीड का बाइट फोर्स है 235 पीएसआई और ये 15 से भी ज़्यादा देशों में बैन है और कुछ देशों में रखने के लिए इन्हें गवर्नमेंट की परमिशन लेनी होती है। अगर आप गैर कानूनी तरीके से इन्हें पालते हुए दिखे तो आपको जुर्माना और जेल भी जाना पड़ सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।